आज आपसे एक सवाल पूछता हूं, Rahul Gandhi को किसी बड़े मंच पर किसने पप्पू कहा था? आप सोचिए, खुद Rahul Gandhi ने ही तो कहा था ना।
आपके लिए मैं पप्पू हूं।
और उसके बाद उनकी बहन प्रियंका वाड्रा ने,
आप उसको पप्पू बनाते हैं।
और फिर उसके बाद उनकी चेली महुआ मोइत्रा ने, और वो भी संसद में।
The government and the ruling party coined the term Pappu, coined the term Pappu.
लेकिन सवाल यह है दोस्तों कि अब Rahul Gandhi खुद किसे पप्पू बनाने की कोशिश कर रहे हैं? जरा सोचिए, जोर लगाइए दिमाग पर, सोचना जरा मुश्किल है। लेकिन आपको कुछ वीडियो दिखाता हूं। Madhya Pradesh जब भी Rahul Gandhi जाते हैं चुनाव प्रचार के लिए तो कुछ ना कुछ करके आते हैं। मैं कुछ वीडियो दिखाता हूं, सब समझ में आ जाएगा। जरा ये देखिए।
कमलनाथ जी से कहा, कमलनाथ जी, कमलनाथ जी आपकी एज क्या है, आयु क्या है आपकी? हाँ, बहत्तर, बहत्तर साल की एज है। आप देखिए कांग्रेस के नेता हैं।
अब कमलनाथ जी की उम्र जानकर Rahul Gandhi ने क्या किया होगा ये तो वही जाने, लेकिन कमलनाथ जी से एक और सवाल सुनिए, सुनिए, बड़ा एंटरटेनमेंट है।
कमलनाथ जी, जैसे ही आप अस्पताल गए पहला काम क्या हुआ? डॉक्टर ने पहला काम क्या किया बताइए?
लेकिन अगला वाला मसाला तो दोस्तों कमाल का है। सिर्फ Madhya Pradesh के लोग ही नहीं, पूरा देश मजा ले रहा है। जरा सुनिए ना।
कमलनाथ जी कितने किलोमीटर चले थे हम यहाँ? नहीं नहीं, Madhya Pradesh में टोटल कितने चले थे? नहीं नहीं नहीं, यात्रा कितने किलोमीटर चली थी? लगभग एक सौ अस्सी किलोमीटर। हाँ, ये देखिए तीन सौ सत्तर किलोमीटर।
देख रहे हैं ना, जिस व्यक्ति ने पूरे देश में भारत जोड़ो यात्रा की, Madhya Pradesh में यात्रा की, उसे खुद ही नहीं पता कि Madhya Pradesh में कितना किलोमीटर चले। और दूसरी तरफ एक ऐसा व्यक्ति जो Madhya Pradesh में कांग्रेस की कमान संभाले हुए, उनको भी नहीं पता कि Madhya Pradesh में कितने किलोमीटर की यात्रा हुई। मतलब समझ रहे हैं कि Rahul Gandhi जब भी कमलनाथ का नाम लेते, Madhya Pradesh जाते हैं, तो अपनी ही तरह उनको भी पप्पू बना देते हैं, नॉन सीरियस नेता के रूप में प्रोजेक्ट कर देते हैं। और इसका नतीजा यह है दोस्तों कि कर्नाटक की तरह ही, कर्नाटक में भी Rahul Gandhi को बहुत हाईलाइट नहीं किया गया, Madhya Pradesh में भी उन्हें दूर रखने की कोशिश की जा रही है, केवल ऊपर ऊपर रखा जा रहा है और स्थानीय नेताओं को महत्व दिया जा रहा है। लेकिन असली सवाल कि Madhya Pradesh के भीतर कमलनाथ कौन सा गुल खिला रहे हैं, वो जानना जरूरी है। और आज मैं इसी को डिकोड कर रहा हूं।
साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। Madhya Pradesh के चुनाव में सिर्फ तीन हफ्ते का वक्त बचा है और मतदान तो 17 नवंबर को होने हैं, चुनाव होना है, लेकिन उससे पहले तो बहुत सारी चीजें हो रही हैं दोस्तों। लेकिन आपको मैं एक दिलचस्प चीज दिखाता हूं टू विंडो में, और दोनों में Kamal Nath, एक बयान 2018 का है और दूसरा बयान 2023 का, और दोनों Madhya Pradesh चुनाव से पहले का है, विधानसभा के चुनाव। तो दोनों को आप सुनिए, पहले 2018 का एक बयान।
वो उनका एक ही स्लोगन है, अगर हिंदू को वोट देनी है तो हिंदू शेर मोदी को वोट दो, अगर मुसलमान को वोट देनी है कांग्रेस को वोट दो।
और अब मैं आपको 2023 का एक बयान सुनाता हूं।
बयासी प्रतिशत अगर भारत में हिंदू हैं तो हम कहें कि ये Hindu Rashtra है, ये कहने की क्या आवश्यकता है? ये तो आंकड़े बताते हैं।
अब ये जो दोनों बयान है ना दोस्तों, समझ तो गए होंगे आप कि ये Kamal Nath जी का बदलता हुआ रंग है। लेकिन इसे समझने के लिए आपको पूरा बयान सुनना जरूरी है। अभी तो टुकड़ों में सुनाया, और ये 2018 में चुनाव से पहले का बयान है, ये वीडियो शूट नहीं किया गया था, लगता है आ गया, मतलब भूलवश ये वीडियो आ गया जिसमें वो मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं। ये प्रॉपर वीडियो शूट नहीं है, उसका पूरा हिस्सा सुनना जरूरी है, क्या कह रहे हैं।
मैं तो छिंदवाड़ा की बात करूं, मुझे तो लोग आके बता देते हैं। उनके आरएसएस क्योंकि नागपुर से जुड़ा हुआ है, वहां तो उनके लिए सुबह आओ रात को चले जाओ, और बड़ा आसान है। वो उनका एक ही स्लोगन है, अगर हिंदू को वोट देनी है तो हिंदू शेर मोदी को वोट दो, अगर मुसलमान को वोट देनी है कांग्रेस को वोट दो। केवल दो लाइन, और कोई पाठ पढ़ाने नहीं जाते। ये इनकी रणनीति है।
देख रहे हैं ना, इसके आगे Kamal Nath मुस्लिम समुदाय को सतर्क कहते हैं और सतर्क करते हुए कहते हैं कि मतदान के दिन तक आपको सब कुछ सहना पड़ेगा और फिर बाद में निपट लेंगे। सुनिए,
और इसमें आप सबको बड़ा सतर्क रहना पड़ेगा। आपको उलझाने की कोशिश करेंगे, आपको उलझाने की कोशिश करेंगे, हम निपट लेंगे इनसे बाद में, पर मतदान के दिन तक आपको सब कुछ सहना पड़ेगा।
ये वो वीडियो है दोस्तों, बड़े ध्यान से समझ लीजिए, जिसमें वो मुस्लिम मतदाताओं के 90% वोट पाने की रणनीति तैयार करते हैं, बनाते हैं और कहते भी हैं कि अगर आपका 90% मत नहीं मिला तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। लेकिन आज 2023 के चुनाव से पहले Kamal Nath ने अपनी पूरी रणनीति बदल ली है और आज क्या कह रहे हैं ये भी देख लीजिए। मैं चाहूंगा टू विंडो में दिखाएं कि उस समय तो मुस्लिम समुदाय की बात कर रहे थे और अब कह रहे हैं कि 82% हिंदुओं का है जब देश, तो इसे Hindu Rashtra घोषित करने की क्या जरूरत है, ये पहले से ही Hindu Rashtra है।
लेकिन जानते हैं दोस्तों, ये रणनीति सिर्फ चुनाव के दौर में Madhya Pradesh के हिंदू मतदाताओं का मत पाने के लिए, वो भी जानते हैं कि हिंदू मतदाता अपने धर्म और ईश्वर के प्रति जागरूक हो चुका है। तो सवाल यह है, क्या क्या इसीलिए, सिर्फ इसीलिए वो हिंदू मतदाताओं को अपने जाल में फंसाने के लिए ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि कमलनाथ और कांग्रेस को यह एहसास हो गया है दोस्तों, और ये अच्छी बात है जो मैं आपको बता रहा हूं, और ये पूरे देश की बात है, इसीलिए आपको ये पैटर्न देखने को मिलता है। वो ये जानते हैं कि Madhya Pradesh में हिंदू एकजुट हो रहे हैं और उन पर जाल डालने के लिए कमलनाथ रामनाथ, राम कथा का आयोजन कर रहे हैं, ताकि ये समझें, लोगों को ये समझ में आए कि कमलनाथ का और कांग्रेस का Sanatana Dharma के प्रति जो नजरिया है वो बदल गया है। आगे कुछ और इंटरेस्टिंग चीजों को देखिए। हिंदू धर्म के प्रति अपने लगाव को दिखाने के साथ-साथ धर्मनिरपेक्षता के पाखंड को बनाए रखने के लिए ये जनाब तरह-तरह के डायलॉग बोलते हैं ताकि जनता उनकी बातों में फंस जाए। और इसीलिए एक तरफ जहां बयासी प्रतिशत हिंदुओं की बात करते हैं, तो दूसरी तरफ मुसलमानों के नब्बे प्रतिशत वोट पाने के लिए पूरी तैयारी करते हैं। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों कि कमलनाथ जी के पास या कांग्रेस के पास कोई विजन नहीं है, कोई नीति नहीं है, कोई जैसे कहते हैं ना कि आगे आप पांच दस साल के लिए करेंगे क्या, कुछ नहीं है। और इसीलिए वो एक तरफ Hindu Rashtra को लेकर हुंकार भरते हैं। पहले ये बयान सुनिए,
देखिए, बनाने की क्या बात है, बयासी प्रतिशत तो हिंदू है ही, तो वो क्या हिंदू पैदा कर रहे हैं? विश्व में जिस देश में इतनी बड़ी परसेंटेज में हो वहाँ कोई बहस की बात है, ये तो है ही। बयासी प्रतिशत अगर भारत में हिंदू हैं तो हम कहें कि ये Hindu Rashtra है, ये कहने की क्या आवश्यकता, ये तो आंकड़े बताते हैं।
देख रहे हैं ना, Hindu Rashtra की हुंकार भर रहे हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इसी आबादी को खंडित करने के लिए एक रणनीति तैयार करते हैं जिसमें Rahul Gandhi जितनी आबादी उतना हक का नारा देते हैं। और Madhya Pradesh में भी दोस्तों जाति आधारित जनगणना करवाकर कांग्रेस हिंदुओं में विभाजन की लकीर को और मजबूत करना चाहती है। और उसके लिए जो नैरेटिव दिया जाता है ना, होश उड़ाने वाला है। इसे रोजगार से जोड़ने की कोशिश की जाती है ताकि लोग इनमें इन्हें सुनकर भ्रमित हो जाएं। छोटा हिस्सा सुन लीजिए।
आप बेरोजगार क्यों हो समझो? क्योंकि कास्ट सेंसस नहीं किया गया, क्योंकि जाति जनगणना नहीं की गई, इसलिए आप बेरोजगार हो।
लेकिन सच्चाई छुप नहीं सकती दोस्तों, और इसीलिए इनके असली मकसद का खुलासा तो INDI Alliance में इन्हीं की पार्टी के एक नेता ने कर दिया, जिन्होंने साफ कहा कि उनका एजेंडा Sanatana Dharma को पूरी तरह से उखाड़ फेंकने का है और उसी की शुरुआत धीरे-धीरे राज्यों से हो रही है। हिंदुओं के सामने देश को Hindu Rashtra बताते रहेंगे और अंदर ही अंदर इसे जातियों के नाम पर तोड़ते रहेंगे। और जब तक हिंदुओं को जाति के नाम पर खंड-खंड नहीं किया जाता, तब तक कांग्रेस Madhya Pradesh में सॉफ्ट Hindutva का रास्ता अपनाती रहेगी। और इसीलिए मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि कांग्रेस ने कमलनाथ को एक नया रूप देकर इस चुनाव में आगे किया है और Rahul Gandhi दूसरी तरफ जाति आधारित जनगणना का नैरेटिव रच रहे हैं, लेकिन उन्हें Madhya Pradesh में फोकस नहीं किया जा रहा है, जिसकी बात मैं आपके सामने रख रहा हूं, क्योंकि वो जाते हैं तो वहां गड़बड़ कर देते हैं, वहां गड़बड़ी पैदा करते हैं। लेकिन कमलनाथ का ये नया रूप लोगों को भ्रमित करने के लिए वहां पेश किया जा रहा है। जानते हैं दोस्तों, मजेदार चीज एक और है, सुनकर अच्छा लगता है लेकिन अंदर में ये जहर के समान है। कांग्रेस हो या कमलनाथ, Hindutva की तबाही की इबारत हिंदू धर्म की अच्छाई से ही लिखना चाह रहे हैं। हिंदू धर्म की सहिष्णुता को हिंदुओं को ही सिखाने का काम किया जा रहा है, जबकि मुसलमानों से कहते हैं कि हिंदुओं को चुनाव के बाद देख लेंगे। और आज Rahul Gandhi जिस Sanatana Dharma को उखाड़ फेंकने का काम कर रहे हैं, उसी धर्म के नाम पर मैं इनका बदलता हुआ चेहरा दिखा रहा हूं। आप देख लीजिए रिपोर्ट। 2018 के चुनाव में प्रचार करते थे, पिछली बार हर चुनाव में टेंपल रन करते थे, हर बार मंदिर मंदिर दौड़े जाते थे। और किस तरीके से जाते थे आपको पता है ना कि कैसे इन्होंने हिंदुओं को फंसाने के लिए शिव भक्त से लेकर राम भक्त बनने तक की यात्रा की थी। लेकिन आज क्या है, आज वही Rahul Gandhi Sanatana Dharma को खत्म करना चाहते हैं, Hindutva को तो खुलकर कोसते हैं, और उनकी जो समर्थक पार्टी है वो क्या कह रही है, वो तो सीधे-सीधे कह रही है कि Hindutva को खत्म करना है। तो कुल मिलाकर के साथियों, Madhya Pradesh में कांग्रेस की सोच उस नैरेटिव का हिस्सा है जिसमें हिंदुओं को सौहार्द की बात बताकर, सहिष्णुता की बात बताकर हिंदुओं को ही नीचा दिखाने का काम किया जाता है। चुनाव जीतने के बाद उनके ही संसाधनों को छीन लिया जाता है और उनकी ही संस्कृति में हीनता का भाव भरने की कोशिश की जाती है। अगर ये समय रहते नहीं समझ पाए तो यकीन मानिए कर्नाटक की तरह यहां की भी जनता का फंसना तय है। बाकी तो आप समझदार हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।